जय माता दी दोस्तों, आपको करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं आपको करवा चौथ की कथा सुनाने जा रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं। यह व्रत अति प्राचीन है। इसका प्रचलन महाभारत से भी पूर्व का है। यह व्रत सौभाग्यवती महिलाओं के लिए उत्तम माना गया है। सामान्य मान्यता के अनुसार सुहागिनी इस व्रत को अपने सुहाग की दीर्घायु के लिए रखती हैं। कहा जाता है कि पांडवों की पत्नी द्रौपदी ने भी इस व्रत को किया था। इसका समय यह व्रत कार्तिक के कृष्ण पक्ष को चंद्रोदय चतुर्थी में किया जाता है। कार्तिक मास की कृष्ण की चतुर्थी को करवा चौथ कहते हैं। सुहागवती स्त्रियों के लिए यह एक बहुत ही श्रेष्ठ व्रत है। स्त्रियां इस व्रत को पति के दीर्घजीवी होने के लिए करती हैं। इस दिन सुहागिन स्त्रियां चावल पीसकर दीवार पर करवा चौथ बनाती हैं, जिसे वर कहते हैं। इस करवा चौथ में पति के अनेक रूप बनाए जाते हैं तथा सुहाग की वस्तुएं जैसे चूड़ी, बिंदी, बिछुआ, मेहंदी और महावर आदि के साथ साथ दूध देने वाली गाय, करवा बेचने वाली कुम्हार, महावर लगाने वाली नाइन और चूड़ी बेचने वाली, चूड़ी पहनाने वाली मनिहारन, सात भाई और उनकी इकलौती बहन, सूर्य, चंद्रमा, गोरा और पार्वती आदि देवी देवताओं के भी चित्र बनाए जाते हैं। सुहागिन स्त्रियों को इस दिन निर्जल व्रत रखना चाहिए। रात्रि को जब चंद्रमा निकल आए तब उसे अर्घ देकर भोजन करना चाहिए। पीली मिट्टी की गोरा बनाकर उसकी पूजा करनी चाहिए। यदि दीवार पर करवा चौथ बनाने में कोई असुविधा हो, नहीं बनाना आता हो, तो करवा चौथ का चित्र बाजार से लाकर दीवार पर चिपका सकते हैं। अब करवा चौथ के व्रत की कथा सुनते हैं। कई कथाएं आती हैं जिसमें कि एक ये है, एक साहूकार था जिसके सात बेटे और एक बेटी थी। सातों भाई व बहन एक साथ बैठकर भोजन करते थे। एक दिन कार्तिकी की चौथ का व्रत आया तो भाई बोला कि बहन आओ भोजन करें। बहन बोली, आज करवा चौथ का व्रत है, चांद उगने पर ही खाऊंगी। तब भाइयों ने सोचा कि चांद उगने में बहन भूखी रहेगी, तो एक भाई ने दिया जला दिया। दूसरे भाई ने छलनी लेकर उसे ढका और नकली चांद दिखाकर बहन से कहने लगे कि चल चांद उग आया है, अर्घ दे ले। बहन अपनी भाभियों से कहने लगी कि चलो भाभी अर्घ दे। भाभियाँ बोली, तुम्हारा चांद उगा होगा, हमारा चांद तो अभी रात को उगेगा। बहन ने जब अकेले ही अर्घ दे दिया और खाने लगी तो पहले ही ग्रास में बाल आ गया, दूसरे ग्रास में कंकड़ आया और तीसरे ग्रास में मुंह की ओर किया तो उसकी ससुराल से संदेशा आ गया कि उसका पति बहुत बीमार है।
जल्दी भेजो। माँ ने तब लड़की को विदा किया और कहा कि रास्ते में जो भी मिले उसके पांव लगना और जो कोई सुहाग का आशीष दे उसके पल्ले में एक गांठ लगाकर उसे कुछ रुपए देना। बहन जब भाइयों से विदा हुई तो रास्ते में जो भी मिला उसने यही आशीष दी कि तुम सात भाइयों की बहन, तुम्हारे भाई सुखी रहे और तुम उनका सुख देखो। सुहाग का आशीष किसी ने नहीं दिया। जब वह ससुराल पहुंची तो दरवाजे पर उसकी छोटी ननंद खड़ी थी। वह उसके भी पांव लगी तो उसने कहा कि सुहागिन रहो, सपूती हो। उसने यह सुनकर पल्ले में से गांठ बांधी और ननद को सोने का सिक्का दिया। तब भीतर गई तो सास ने कहा कि पति धरती पर पड़ा है, तो वह उसके पास जाकर उसकी सेवा करने के लिए बैठ गई। बाद में सास ने दासी के हाथ बची कुची रोटी भेज दी। इस प्रकार से समय बीतते बीतते मृगशिर मार्ग शीश का चौथ आई तो चौथ माता बोली, करवा ले करवा ले, भाइयों की प्यारी करवा ले। लेकिन जब उसे चौथ माता नहीं दिखलाई दी तो वह बोली, हे माता, आपने मुझे उजाड़ा तो आप ही मुझे मेरा उद्धार करो, आपको मेरा सुहाग देना पड़ेगा। तब उस चौथ माता ने बताया कि पौष की चौथ आएगी, वह मेरे से बड़ी है, उसे ही सब कहना, वह हमारा वह हमारे से बड़ी है, उसे ही सब कुछ बताना, वही तुम्हारा सुहाग वापस देगी। पौष की चौथ आकर चली गई, माघ की चली गई, फाल्गुन की भी चली गई, चैत्र, वैशाख, ज्येष्ठ, आषाढ़ और श्रावण, भादों की सभी चौथ आई और यही कहकर चली गई कि आगे वाली को कहना। असोज की चौथ आई तो उसने बताया कि तुम पर कार्तिक की चौथ नाराज है, उसी ने तुम्हारा सुहाग लिया है, वही वापस कर सकती है, वही आएगी तो पाँव पकड़कर विनती करना। यह बताकर वह चली गई। जब कार्तिक की चौथ आई तो वह गुस्से में बोली, भाइयों की प्यारी करवा ले, दिन में चांद उगानी करवा ले, व्रत खंडन करने वाली करवा ले, भूखी करवा ले। तो यह सुनकर वह चौथ माता को देखकर उसके पांव पकड़कर गिड़गिड़ाने लगी, हे चौथ माता, मेरा सुहाग तुम्हारे हाथों में है, आप ही मुझे सुहागिन करें। तो माता बोली, पापिन हत्यारिन, मेरे पांव पकड़कर क्यों बैठ गई? तब वह बोली कि जो मुझसे भूल हुई उसे क्षमा कर दो, अब भूल नहीं करूंगी। तो चौथ माता ने प्रसन्न होकर आंखों से काजल, नाखूनों से मेहंदी और टीके में से रोली लेकर छोटी उंगली से उसके आदमी पर छींटा दिया तो वह उठकर बैठ गया। वह बोला कि आज मैं बहुत सोया। वह बोली, कहाँ सोए, मुझे तो बारह महीने हो गए, अब जाकर चौथ माता ने मेरे सुहाग को लौटाया है। तब उसने कहा कि जल्दी से माता का पूजन करो। जब चौथ की कहानी सुनी, करवा का पूजन किया तो प्रसाद खाकर दोनों पति पत्नी चौपड़ खेलने बैठ गए। सो नीचे से दासी आई, उसने उन दोनों को चौपड़ पासे से खेलते देखा तो उसने सासू जी को जाकर बताया।
तब से सारे गांव में यह बात प्रसिद्ध हो गई कि सब स्त्रियां चौथ का व्रत करें तो सुहाग अटल रहेगा। जिस दिन साहूकार की बेटी का सुहाग दिया, उसी तरह से चौथ माता सबको सुहागिन रखे। यही करवा चौथ के उपवास की सनातन महिमा है। आइए दूसरी कथा भी सुन लेते हैं। अति प्राचीन काल की बात है। एक बार पांडुपुत्र अर्जुन तप करने के लिए नीलगिरी पर्वत पर चले गए थे। इधर पांडवों पर अनेक मुसीबतें पहले से ही थी। इससे द्रौपदी ने शोक विहल हो कृष्ण की आराधना की। कृष्ण उपस्थित हुए और पूछा, कहो क्या कष्ट है? तो द्रौपदी बोली, प्रभु मुझे क्या कष्ट है, आप तो स्वयं जानते हैं, आप तो अंतर्यामी हैं। मुझे कष्टों के बोझ से विह्वल कर क्या कोई ऐसा उपाय है जिससे इन कष्टों से छुटकारा मिल सके? तुम्हारा प्रश्न अति उत्तम है द्रौपदी, कृष्ण मुस्कुराकर बोले। प्रभु फिर मुझे दुख, नारी का कष्ट दूर करने का उपाय बताइए, द्रौपदी ने पूछा। यही प्रश्न एक बार पार्वती जी ने शिवजी से कर दिया था। तब श्री शिवजी ने करवा चौथ का विधान बताया था। फिर प्रभु करवा चौथ की जानकारी मुझे भी दीजिए और उसकी कथा कहिए। तब कृष्ण जी ने एक पल सोचने के बाद कहा, दुख सुख तो सांसारिक माना जाता है, प्राणी उसमें सदा ही लिप्त रहता है। मैं तुम्हें अति उत्तम करवा चौथ का व्रत की कथा सुनाता हूँ, इसे ध्यान से सुनो। प्राचीन काल में गुणी विद्वान धर्मपरायण एक ब्राह्मण रहता था। उसके चार पुत्र तथा एक गुणवती सुशील पुत्री थी। पुत्री ने विवाहित होकर चतुर्थी का व्रत किया, किंतु चंद्रोदय से पूर्व ही उसे क्षुधा अर्थात भूख बाध्य कर दी। इससे उसके स्नेही भाइयों ने छल से पीपल की आड़ में कृत्रिम चंद्रमा बनाकर दिखा दिया। लड़की ने अर्घ दे भोजन कर लिया। भोजन करते ही उसके पति की हृदय गति बंद हो गई। इससे दुखी हो उसने अन्न जल त्याग दिया। उसी रात्रि में इंद्रानी भूविचरण करने आई। ब्राह्मण पुत्री ने उससे अपना दुख का कारण पूछा। इंद्रानी ने बताया, तुम्हें करवा चौथ व्रत में चंद्र दर्शन से पूर्व भोजन कर लेने से यह कष्ट मिला है। तब उस लड़की ने अंजलि बांधकर विनय की कि इससे मुक्त होने का कोई उपाय बताइए। इस पर इंद्रानी ने कहा, यदि तुम विधिपूर्वक अगली करवा चौथ का व्रत करो तो तुम्हारे पति पूर्ण जीवित हो जाएंगे। कन्या ने ऐसा करने का वचन दे दिया तो उसका पति स्वस्थ हो गया। इस पर उस कन्या ने वर्ष भर प्रत्येक चतुर्थी का व्रत किया और अनंत अखंड सुहाग प्राप्त किया। श्री कृष्ण ने कहा, हे द्रौपदी, यदि तुम इस व्रत को करोगी तो तुम्हारे सभी संकट टल जाएंगे। इस प्रकार द्रौपदी ने यह व्रत किया और पांडव सभी क्षेत्रों में विजयी हुए। इस प्रकार सौभाग्य, पुत्र पुत्रादि और धन धान्य की इच्छुक स्त्रियों को यह व्रत विधि पूर्वक करना चाहिए। इस व्रत में भगवान शंकर की आरती भी की जाती है।
आपने करवा चौथ माता की कथा सुनी। एक कथा कभी अकेले नहीं सुननी चाहिए। साथ में एक कथा कहते हैं, चुटक मीनार कह देते हैं कि इनकी भी कथा होनी चाहिए। तो चलिए मैं वो भी आपको सुना देती हूँ कि कहते हैं कि भगवान हमारा रक्षक होता है, अगर उसे आपातकाल में पुकारें तो वो हमारी रक्षा ज़रूर करने आता है। तो चलिए इसी बात पर एक कहानी सुन लेते हैं कि एक मेंढक और एक मेंढकी थी। मेंढकी भगवान श्री कृष्ण को बहुत मानती थी और उनकी बहुत पूजा करती थी। मेंढक भगवान को नहीं मानता था और उछल कूद करता रहता था, शरारत करता रहता था। एक दिन क्या हुआ कि एक शिकारी आया और दोनों मेंढक मेंढकी को पकड़ कर ले गया। उसने जंगल में आग जलाई और एक मटकी में दोनों को पकाकर खाने के लिए डाल दिया। उसने आग जलाई और दूसरा शिकार पकड़ने के लिए चला गया। अब जैसे नीचे आग लगती है और घड़ा जो है तेज तेज अग्नि में जल जाता है, तो मेंढक उछल उछल कर कहता है, हे भगवान बचा लो, हे भगवान बचा लो। मेंढकी भगवान का नाम लेती है, हे हरे कृष्ण, हे श्री कृष्ण, हमारी रक्षा कीजिए, अगर हमसे कोई भूल हुई हमें क्षमा कीजिए। इधर मेंढक बार बार चिल्लाता है, हाय मुझे बचा लो, हाय मुझे बचा लो। तो इस पर जब मेंढकी भगवान से प्रार्थना करती है तो श्री कृष्ण ऊपर से बारिश कर देते हैं, जिससे वो अग्नि बुझ जाती है और मेंढक और मेंढकी उछल कर बाहर कूद कर चले जाते हैं और उनके प्राण बच जाते हैं। तो मेंढकी मेंढक से बोलती है कि देखो, अगर भगवान को हमेशा ध्यान में रखोगे, पहला निवाला खाने से पहले उस ईश्वर का भोग लगाओगे तो वो ईश्वर आपकी मदद अवश्य करते हैं। आप उन्हें दुख में याद करते हो तो वो आपकी मदद हमेशा करने के लिए आते हैं। जैसे भगवान ने उन मेंढक और मेंढकी की रक्षा की है, ऐसे ही भगवान हम सब की रक्षा करें। जय माता दी।